हेलो गाइज, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज हम आपके लिए नेक्स्ट वीडियो लेके आए हैं, ठीक है। इसमें हम आपको क्या करवाने वाले हैं, इसमें हम आपको करवाने वाले हैं जैसे कि हमने कल आपको जो fitter टर्नर मशीनिस्ट की बेसिक जानकारी दे दी थी, ठीक है। आज हम उससे आगे क्या पढ़ने वाले हैं, सुरक्षा एवं सावधानियां तथा प्राथमिक उपचार पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो सभी लोग वीडियो को एंड तक देखना, आपको बहुत नॉलेज मिलेगी इस वीडियो से। तो हम आगे चलते हैं। देखो जो इसमें सबसे पहले होती है सेफ्टी। सेफ्टी का मतलब क्या होता है, सुरक्षा होता है, ठीक है। क्या होता है, सुरक्षा। तो सुरक्षा का मतलब क्या होता है आपको पता होगा, अगर नहीं पता हो तो हम बता देते हैं। तो गाइस, सुरक्षा एक ऐसी तकनीक होती है जो भविष्य में आने वाली दुर्घटनाएं वह हमें चोट लगती है भविष्य तो में, तो उससे हमें ये सुरक्षा बचाती है, यानी सेफ्टी बचाती है, ठीक है। तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, ये ऐसी, ये एक ऐसी तकनीक होती है जो भविष्य में आने वाली दुर्घटनाओं से हमारी, से हम, हमें बचाती है, ठीक है। तो ये हमारी तीन प्रकार की होती है main, workshop safety, self safety, machine safety, ठीक है। ये तीन होती है। इसमें कितनी होती है, तीन प्रकार की होती है। तो जैसे कि अपनी सुरक्षा है ना, इसमें जो पहला इसका मतलब होता है अपनी सुरक्षा। वर्कशॉप का मतलब होता है आप जहाँ पे काम करते हो ना उसकी सुरक्षा। मशीन कोई भी, अगर आप कोई भी मशीन पे काम करते हो तो मशीन की सुरक्षा होती है, ठीक है। तो पहले हम क्या जानेंगे, तो पहले हम जानते हैं अपनी सेल्फ सुरक्षा क्या होती है, यानी सेल्फ सुरक्षा हम किसे कहते हैं ये जानते हैं, उसके बाद आगे चलेंगे, ठीक है। तो गाइस सेल्फ सुरक्षा होती है आपकी, मैं यहाँ पे बता देता हूँ कि जैसे कि आप लिख भी सकते हो, कार्य को पूरी लगन में ध्यान से करना चाहिए। हमें कोई भी हम काम करते हैं तो उसे एकदम पूरी लगन वह ध्यान से उस काम को करना चाहिए, ठीक है। सेकंड आपका तो इसमें स्वयं की सुरक्षा में आएगा, जैसे कि जिस मशीन पर हम काम करें ना तो वहाँ पे अच्छा यानी उसका है ना, उसका में रोशनी यानी जो लाइट होती है ना वो अच्छी तरह से आनी चाहिए, ठीक है। और थर्ड आपकी क्या हो सकती है, थर्ड होगी आपकी जैसे कि आपकी आँखों की सुरक्षा के लिए हमें चश्मे का यूज करना चाहिए। और अगर कोई चोट लग जाए आपको, यानी आपके साथ कोई दुर्घटना हो जाए, तो तुरंत आपको या तो अस्पताल में ले जाना चाहिए या आपको प्राथमिक उपचार दिया जाना चाहिए, ठीक है। और जो मस, आपको पता है अगर आप ड्रिलिंग मशीन या आप लेथ मशीन पे काम करोगे तो वहाँ पे बुरादा निकलता है, ठीक है। उस बुरादे को हमें हाथ से साफ नहीं करना है, ठीक है। क्या नहीं करना है, हाथ से साफ नहीं करना है। तो ये सेफ्टी इसके अंतर्गत आती है, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग। तो सभी लोगों को यहाँ तक समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो गाइज आगे हम क्या पढ़ेंगे, आगे हम पढ़ेंगे वर्कशॉप सुरक्षा की। वर्कशॉप सुरक्षा क्या होती है, ठीक है। तो आपको पता है जो वर्कशॉप की सुरक्षा इसमें मेनली ये आएगा, अगर आप वर्कशॉप में किसी भी काम, कुछ भी काम करते हैं, ठीक है, क्या कुछ भी काम करते हैं तो हमें पूरी ध्यान से उस काम को करना चाहिए। क्या करना चाहिए, पूरी ध्यान से उस काम पे हमें ध्यान देना चाहिए, ठीक है।
ताकि कोई दुर्घटना ना हो जाए। वर्कशॉप सुरक्षा में हम कह सकते हैं कि जैसे कि कोई भी वर्कशॉप है वहाँ पे तेल, ग्रीस आदि चीज़ें नहीं पड़ी होनी चाहिए, उससे हमारे हमें दुर्घटना हो सकती है, इसलिए हमें जो वर्कशॉप है उसकी साफ़ सफाई पे ध्यान देना चाहिए, ठीक है। इसमें मेनली ये आ जाएगा। थर्ड नंबर पे आपका मशीन के बारे में देखते हैं कि मशीन सेफ्टी क्या होती है, ठीक है। तो हमने पहला पढ़ लिया, सेल्फ पढ़ लिया, वर्कशॉप पढ़ लिया, मशीन सेफ्टी पे चलते हैं, ठीक है। तो मशीन सेफ्टी में होती है जैसे कोई भी आप मशीन पे काम करते हो, ठीक है, तो आपको क्या करना चाहिए, तो मशीन पे काम करते हुए जैसे कि कोई भी मान लो आप ग्राइंडर मशीन पे काम कर रहे हो तो हमें चश्मों का यूज करना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे चिंगारी निकलती है। क्या निकलती है? चिंगारियाँ निकलती है, जिससे हमें हानि यानी हमारे साथ दुर्घटना हो सकती है, ठीक है। और एक अगर नेक्स्ट इसका क्या बता सकते हैं हम मशीन सुरक्षा में, जिस मशीन पे हम कार्य करना हो उसे पूर्ण यानी कोई मशीन हो जो जिस पे हम काम करते हैं उसकी हमें पूरी जानकारी होनी चाहिए, तभी हमें उसके ऊपर काम करना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट हो सकता है यानी कोई भी चलती मशीन है ना, मान लो कोई भी चलती मशीन है तो उसके ऊपर हमें कोई भी मापी यंत्र यानी जिससे हम माप लेते हैं वो यंत्र नहीं लग रखना चाहिए मशीन के ऊपर, ठीक है। जब मशीन गति में हो तो उसके गियर न बदले, यानी कोई भी मशीन हमारी गति में है, जैसे कि लेथ मशीन हमारी गति में है तो उसमें हमें गियर नहीं बदलने चाहिए एकदम से, नहीं तो आपके गियर है ना वो टूट जाएंगे तो आपकी मशीन की दुर्घटना भी होगी और आपके साथ भी दुर्घटना हो सकती है। और हमें ढीले ढाले कपड़े नहीं पहनने चाहिए, अगर ढीले ढाले हम कपड़े पहनेंगे ना तो हमारे साथ दुर्घटना हो सकती है, वो मशीन में कपड़े आके हमारे साथ दुर्घटना हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ तक सेफ्टी में आपको सब लोगों को समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं हम लोग। तो गाइस अब आगे हमारा है सेफ्टी सिंबल। तो आपके सेफ्टी सिंबल होते हैं, इनका काम क्या होता है, सेफ्टी सिंबल का कार्य होता है जैसे कि आपको कोई भी दुर्घटना से पहले सूचित करते हैं कि आगे आपको दुर्घटना हो सकती है। जैसे कि निषेधात्मक चिन्ह है तो इसमें क्या होता है, इसमें आपको मना किया जाता है किसी भी काम के लिए। जैसे कि ये हमारा क्या है, ये ये हमारा है कि सीधे जाना मना है, यानी कोई भी रास्ता है वो सीधा जा रहा है तो आगे खतरा हो सकता है तो सीधे जाने मना है, तो ये इसमें निषेध है। ये है कि ये, ये चिन्ह किसका है, ये है कि पैदल चलने वालों के लिए निषेध है। क्या है, पैदल चलने वालों के लिए निषेध है, ठीक है। ये आपका स्टॉप का चिन्ह है कि या, यहाँ पे कोई बस है या बस स्टॉप पे आपने देखा होगा ऐसा चिन्ह, वहाँ पे आपको ये ज़्यादा देखने को मिलता है, ठीक है। ये पार्किंग यानी नो पार्किंग का चिन्ह है, ठीक है। ये हॉर्न ना बजाने का चिन्ह है कि हॉर्न नहीं बजाना चाहिए, ठीक है। ये यू टर्न ना लेने का चिन्ह है कि सीधा रोड है तो यू टर्न नहीं लेना, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो इसमें एक ये होता है, इसमें कभी-कभी पेपर में आपसे क्या पूछते हैं, इसके एक कलर पूछते हैं, यानी इसका जैसे कि मान लीजिए पूछ लेंगे आपसे कि जो निषेधात्मक चिन्ह है उसका कलर कैसा होता है और उसका रंग कैसा होता है, ठीक है। और इससे हमें क्या क्या यानी इससे हमें क्या करना चाहिए, यानी इससे हमें किससे खतरा हो सकता है। तो देखो ये हमारा जो चिन्ह है ना, ये सावधानी के लिए यूज होता है। किसके लिए, सावधानी नहीं, सावधानी के लिए नहीं, ये हमारे निषेधात्मक चिन्ह है। तो ये निषेध यानी कोई भी काम है उसको ना करने के लिए कहते हैं, तो ये निषेध के लिए हमारे होते हैं। यानी इसको हम ये भी कह सकते हैं ये वर्जित, यानी यह वर्जित दर्शाता है कि यह वर्जित नहीं है। जैसे कि स्टॉप है तो यहाँ पे बस रुकेगी, ये इसलिए दिखाया जाता है, ठीक है। तो आपको इसका आकार विशेष का कैसा मिलता है, तो ये, ये है ना, ये इसका नहीं है, ये किसका नहीं है, निषेधात्मक का नहीं है, इसे इस पर ध्यान मत देना, ठीक है। ये आदेशात्मक का होगा, ये निषेधात्मक का नहीं होगा, ठीक है। ये पांच है, ये जिसपे निषेधात्मक ऐसे, यानी जिसपे क्रॉस सेक्शन में टी लगा हो ना, वही हमारे निषेधात्मक के चिन्ह होते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक सभी लोगों को समझ में आ गया होगा। तो अब इसमें हम थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर देते हैं, यानी जो ये निषेधात्मक चिन्ह है ना, इनका कलर कैसा होता है ये सभी बताते हैं, चलो ठीक है। तो गाइस देखो सीधी बात है, देखो इसमें जो इसका आकार होगा, कभी भी अब कभी भी आपसे पेपर में निषेधात्मक चिन्ह का आकार पूछे तो कैसा होता है, ये गोलाकार आकार के होते हैं, देख भी सकते हो यहाँ पे गोलाकार आकार के होंगे, ठीक है। ये, ये ध्यान मत देना, ये नहीं है निषेधात्मक चिन्ह, ये गलती से आ गया, ठीक है। और इसका रंग कैसा होता है, इसका रंग होता है लाल किनारा, मतलब ये किनारे है ना, ये किनारे ये लाल रंग के होते हैं। कैसे होते हैं, लाल किनारे होते हैं, तथा ये क्रॉस बार होती है, जैसे ये इसे क्रॉस बार कहेंगे, ठीक है। और इसका अर्थ आपको मैंने बता ही दिया, वर्जित यानी ये किसी भी काम को मना करने के लिए कहते हैं, ठीक है। और जैसे कि आप ऐसे भी देख सकते हो, धुआं का धूम्रपान निषेध है, तो वहाँ पे भी आपको चिन्ह मिलता है ऐसे, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग। सेकंड चिन्ह है आपका चेतावनी का चिन्ह। क्या है, चेतावनी का चिन्ह है, ठीक है। चेतावनी का चिन्ह कभी भी देखोगे ना, इसका आकार कैसा होगा, चेतावनी का चिन्ह का आकार होगा त्रिभुजाकार। कैसा होता है, त्रिभुजाकार होता है, ठीक है। और जो इसमें मान लो इसके इसका रंग कैसा होगा, जो पीले पृष्ठभूमि पर काली, मतलब ये है ना, ये, ये बोधी यानी इसके भीतर का है ना, ये कैसा होता है, पीले रंग का होता है। कैसा, पीले रंग का होता है, ठीक है। और भूमि यानी मतलब पीले रंग का इसका बना हुआ होता है, ठीक है। और जो इसका ये बोदा है ना, ये बोदा ये कैसा होता है, एक ब्लैक होता है, इसमें ऐड दे रखा है तो इसमें थोड़ा मिस्टेक है, लेकिन ये कैसा होता है, ब्लैक कलर का होता है, ठीक है। ये याद रखना। यहाँ तक सभी लोगों को समझ में आ गया होगा। और ये इसका उपयोग हम जैसे कोई भी हमें खतरा होता है वहाँ पे दर्शाते हैं। तो ये अनगार्डेड का चिन्ह है, ये बहुत बार पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है। ये, ये पैदल चलने वालों के लिए है, ठीक है, ऐसा भी पूछा जाता है आपसे। तो ये सभी ये है कि जो आगे यानी पीछे, अब यहाँ मान लो कोई चौड़ा रास्ता है तो आगे से कोई शक रास्ता होने वाला है ना, तो ये उसके लिए है, ठीक है। तो ये सभी चिन्ह आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इन सभी चिन्हों को आपको याद रखना है, ठीक है। मैंने यहाँ तक बता दिया आपको, अब आगे चलते हैं हम लोग। अगला चिन्ह आपका क्या हो जाएगा, अगला चिन्ह आपके लिए है सूचनात्मक चिन्ह। क्या है सूचनात्मक चिन्ह, जैसे कि ये चिन्ह है, इसमें क्या दर्शाया गया है कि दो किलोमीटर, ये लिखा है दो किलोमीटर जाने के बाद आपको पेट्रोल पंप मिलेगा, ठीक है। दो किलोमीटर जाने के बाद आपको अस्पताल मिलेगी, दो किलोमीटर जाने पर आपको टेलीफोन मिलेगा, ठीक है। ये दो किलोमीटर जाने पर के बाद आपको होटल मिलेगा, और दो किलो मतलब इसमें कुछ नहीं देगा कि इसमें ये होटल का चिन्ह है, ये आपका पार्किंग का चिन्ह है कि यहाँ पे आप पार्किंग कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ तक सभी लोगों को समझ में आ गया होगा। तो इसमें भी हम जान लेते हैं कि इसका जो आकार कैसा होगा, तो इसका आकार हमेशा वर्गाकार होगा, देख भी सकते हो इसमें इसका आकार कैसा दिखाया गया है, वर्गाकार दिखाया गया है, ठीक है।
आगे बताते हैं इसका रंग कैसा होगा। इसका रंग होगा नीले, इसका जो बैकग्राउंड है ना, बैकग्राउंड ये मतलब ये बैकग्राउंड है ना, ये नीले कलर का होगा, ठीक है। तो ये बैकग्राउंड नीले कलर का होगा और इस पर सफ़ेद चिन्ह बने होते हैं। ये चिन्ह है ना, ये, ये सफ़ेद कलर के बने हुए होते हैं, ठीक है। इसका उपयोग हम जैसे कैसे करते हैं, इसका उपयोग जैसे यह किसी के होने के बारे में, यानी इसका मतलब है कि मान लीजिए यहाँ पे दर्शाया है कि यहाँ पे मोबाइल है, ठीक है, यहाँ पे अस्पताल है, यहाँ पे पेट्रोल पंप है, तो इसका मतलब ये कह सकते हैं हम, इसमें ये लिख सकते हैं कि यह किसी के होने के बारे में हमें सूचना देता है, ठीक है। यहाँ तक सभी लोगों को क्लियर हो गया होगा। आगे चलते हैं हम लोग। आपका ये है आदेशात्मक चिन्ह। तो देखो आदेशात्मक चिन्ह में होता है जैसे कि कोई भी आपको आदेश देता है, जैसे कि ये है कि आगे चल के, मतलब आगे चल के इस साइड मुड़ना है, ठीक है, आगे चल के 19 डिग्री पे मुड़ना है आपको, या आगे आप ये भी कह सकते हो कि आपको, यानी आप सड़क पे चलते हो तो वहाँ पे आपको यानी बोर्ड लगे हुए होते हैं कि ये रास्ता दिल्ली जाएगा, ये गुड़गांव जाएगा, ये मानेसर जाएगा, ऐसे आपका रास्ते में ऐसे मिलते हैं। तो ये आपको आदेशात्मक होते हैं कि मतलब ये आपको नहीं, ये सूचनात्मक होते हैं कि ये दिल्ली जाएगा, तो आदेशात्मक होते हैं जैसे कि ये बताया कि इसी साइड जाना है आपको, ना कि इस साइड जाना है, तो आप इसी साइड जा सकते हो, ना कि इस साइड, ठीक है। आदेश यानी आपको आदेश दिया जाता है, जैसे कि आप कोई भी वर्कशॉप या कंपनी में या आप ITI में हो फिलहाल, तो वहाँ पे आपका जो इंस्ट्रक्टर है ना, वो आपको आदेश देता है कि आप ये जॉब बनाओ, तो आपको आदेश का पालन करना होता है, ठीक है। तो अब आगे चलते हैं हम लोग, यहाँ तक सभी लोगों को समझ में आ गया होगा। तो देखो ये वही है जो मैंने आपको अभी बताया ना आपको, जैसे कि मैंने अब दोबारा बता देता हूँ। जो निषेधात्मक चिन्ह है, इसका आकार कैसा होता है, गोलाकार होता है, रंग कैसा होता है, लाल किनारे तथा क्रॉस बार होता है। तो ये आपके, अगर आप नोट्स बनाए हो ना, इसलिए मैं ये लेके आया हूँ आपके लिए लिख के, ठीक है। इसका अर्थ क्या होता है, यह वर्जित दर्शाता है। क्या दर्शाता है निषेधात्मक? यह वर्जित, वर्जित दर्शाता है, ठीक है। इसका तात्पर्य क्या होता है, धूम्रपान निषेध, यानी कोई भी धूम्रपान निषेध मतलब मान लो इसमें कोई भी चीज़ के लिए आपको मना किया जाएगा, मैंने पहले ही बताया था आप लोगों को, ठीक है। आगे चलते हैं। तो ये है आपका आकार, इसका गोलाकार होता है, आदेशात्मक चिन्ह है, ठीक है। इसका आकार कैसा होगा, गोलाकार होगा, ठीक है। इसका रंग कैसा होगा, नीले पृष्ठभूमि पर सफेद चिन्ह होता है। इसका कैसा होता है, नीले पृष्ठभूमि पर सफेद चिन्ह होता है, ठीक है। इसका अर्थ कैसा होगा, इसे करना जरूरी होता है, यानी इसका मतलब है कि इसे करना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि इसका हम जैसे कि लगा सकते हैं कि हाथ की सुरक्षा के लिए हमें दस्ताने पहनने चाहिए। क्या करने चाहिए, हाथ की सुरक्षा के लिए हमें दस्ताने पहनने चाहिए, ठीक है। इसका एग्जाम्पल मैंने अभी एक एग्जाम्पल वो दिया था कि आपके, आप ITI या कोई भी कंपनी में ज्वाइन हो तो वहाँ पे आपको जो वहाँ का इंस्ट्रक्टर या मैनेजर होता है तो आपको कोई भी यानी आदेश देता है तो आपको वो करना पड़ता है, ठीक है। इससे भी हम इसे लगा सकते हैं। आगे चलते हैं।
तो ये आपका क्या है, ये आपका चेतावनी चिन्ह होता है। तो इसका आकार त्रिभुजाकार होता है, मैंने बताया था अभी। इसका रंग पीले पृष्ठभूमि पर काली बॉर्डर होती है, ठीक है। इसका अर्थ होता है खतरा। तो गाइज ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इन सभी को नोट करते हुए चलना है, ठीक है। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, तो इसको इग्नोर नहीं करना है आप सभी लोगों को, कभी इग्नोर कर दो। इसका तात्पर्य मतलब सावधान, किसी, किसी भी खतरे से सावधान करता है। जैसे कि आगे चार सौ चालीस वोल्ट का वोल्ट का विद्युत का झटका लग सकता है आपको, इसके लिए करता है। या आपको कोई ट्रेन पत्ती है, ट्रेन है तो वहाँ से ट्रेन जाने वाली है तो आपको गुजरने से मना करने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग। तो ये हमने अगला है आपका सूचनात्मक चिन्ह। क्या है? सूचनात्मक चिन्ह, ठीक है। इसका आकार वर्गाकार होता है, रंग नीले बैकग्राउंड पर सफ़ेद चिन्ह होता है, ठीक है। इसका अर्थ होता है यह किसी के होने के बारे में सूचना देता है। तो इसका मतलब होता है कोई भी हमें ये बताता है कि यहाँ पे अस्पताल है, यहाँ पे पार्क है, यहाँ पे पार्किंग एरिया है, या ऐसे ही बताता है, यहाँ पे कंपनी है, यहाँ इंडस्ट्रियल एरिया है, तो ऐसे ही हमें बताता है, यानी सूचना देता है हमें। ये मेन चीज़ है इसमें, ठीक है। आगे आपका है, अब जैसे कि हमारा जो क्या था सेफ्टी वाला जो सिंबल है वो भी ख़त्म हो गया। हमारा जो सुरक्षा है, सुरक्षा है कितने प्रकार की है वो भी हमने ख़त्म कर दी है, ठीक है। अब हमारा फर्स्ट एड यानी प्राथमिक उपचार क्या होता है। तो देखो प्राथमिक उपचार होता है किसी भी व्यक्ति को दुर्घटना से पहले दी जाने वाली, क्या कोई भी व्यक्ति है उसको दुर्घटना के बाद दी जाने वाली जो भी गतिविधियां है, यानी उसके कोई भी अपन को उपचार दिया जाता है दुर्घटना के बाद, तो हम उसे प्राथमिक उपचार कहते हैं, ठीक है। तो इसे हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि डॉक्टर के आने से पहले जो हम उपचार दिया जाता है तो हम उसे फर्स्ट एड या प्राथमिक उपचार बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसमें मेनली तीन होते हैं। पहला होता है A B C. A B C का मतलब होता है, एक का मतलब एयरवे, एयरवे का मतलब है कि आपको जो व्यक्ति की दुर्घटना हुई है ना उसका ये देखना कि उसकी सांस चल रही है या नहीं चल रही, ठीक है। बी का मतलब होता है ब्रीथिंग, ब्रीथिंग का मतलब होता है कि उसकी नब्ज चेक करनी है कि नब्ज उसकी सही चल रही है या सही नहीं चल रही। लास्ट आपका सी, सी का मतलब, मतलब होता है सर्कुलेशन। तो इसका मतलब क्या होता है, इसका ये मतलब होता है जैसे कि आपको ये चेक करना है कि उसका रक्त परिसंचरण तंत्र एकदम सही तरह से चल रहा है या नहीं चल रहा है, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग। तो गाइज अब अगला अपना टॉपिक क्या आएगा, पीपीई आएगा, पीपीई, ठीक है। इसका मेन मत, इसका फुल फॉर्म होता है, फुल फॉर्म भी पूछ लेता है आपसे एग्जाम में, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट ये पूछ लेता है आपसे, तो ये याद करते हुए चलना है आपको। जो भी मैं यहाँ पे आपके लिए लेके आया हूँ ना, तो एकदम मेन मेन चीज़ें लेके आया हूँ, ठीक है। तो आपको ये सभी याद करते हुए चलनी है। तो ये आगे दिखाया चित्ता, ये दिखाते हैं, इसमें बताते हैं हम, इसमें बताते हैं। देखो ये हमारे कोई भी व्यक्ति है, मतलब इसमें ये निर्देश है कि पीपी का मतलब होता है जैसे कि ये गोगल्स पहनने चाहिए, इसको हमारे हेलमेट लगाना चाहिए, इसको मास्क लगाना चाहिए, इसको जैसे कि क्या ईयरबड लगाना चाहिए जिससे कि ज़्यादा शोर हो तो हमें तकलीफ़ ना हो, ठीक है। दस्ताने पहनने चाहिए, एफएन पहनना चाहिए और जूते पहनने चाहिए, ठीक है।
तो गाइज इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं जैसे कि हम कोई भी मशीन पे काम करें, जैसे कि वेल्डिंग मशीन, वेल्डिंग करने करते समय हमें गोगल्स का उपयोग करना चाहिए, ठीक है। कोई भी भारी काम का वर्क करते हुए हेलमेट का उपयोग करना चाहिए, और कोई भी जैसे कि जहरीली गैस का काम करते हुए हमें मास्क का उपयोग करना चाहिए। और जहाँ पे ज़्यादा शोर शराबा हो तो हमें वहाँ पे ईयरबड का काम यानी ये ईयरबड का काम करना चाहिए, ठीक है। ईयरफोन कहते हैं इनको, ईयरफोन कहते हैं, ठीक है। ये आपके दस्ताने ऐसी जगह पर करना चाहिए जहाँ पे हम गर्म काम करते हैं वहाँ पे करना चाहिए। और जहाँ पे आपके पैरों में चोट लगने की संभावना हो तो वहाँ पे हमें जूते का उपयोग करना चाहिए, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग। तो गाइज आगे चलते हैं। आगे आपका है कि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि वेस्ट मटेरियल के लिए कलर कोड कितना होता, क्या होता है, ठीक है। तो कागज़ के लिए आप क्या बताओगे, ब्लू होता है। कांच के लिए आपका हरा रंग का होता है, प्लास्टिक के लिए पीला होता है, धातु के लिए लाल होता है, ठीक है। और खाद्य पदार्थ के लिए आपका ब्लैक होता है, और आपके अन्य सामग्री के लिए स्काई ब्लू होता है। तो ये सभी आपको याद करते हुए चलने हैं। मैं एक बार वो फिर से दोहरा देता हूँ इनको, ठीक है। जो कागज़ है ना, इसके लिए ब्लू पाया जाता है, ठीक है। कांच के लिए हरा होता है, प्लास्टिक के लिए पीला होता है, धातु के लिए लाल होता है, खाद्य पदार्थ के लिए ब्लैक होता है, और अन्य चीज़ के लिए स्काई ब्लू होता है। जैसे कि अन्य चीज़ भी हो सकती है उनके लिए स्काई ब्लू होता है, ठीक है। आगे चलते हैं। तो अब हमारा जैसे कि आगे आपका क्या है, फाइव एस संकल्पना है, ठीक है। इसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो ये हमारी सी सोर्ट सिस्टम सैत इन ऑर्डर भी कह सकते हैं, सिसो साइन कह सकते हैं, सिस्केस्तु इसको स्टैंडर्डाइज कहते हैं, और सिस्टेक्सु इसको सुस्तेन कहते हैं, ठीक है। तो ये जैसे कि ये कैसे होता है, ये पांच शब्दों से बना हुआ होता है, ठीक है। फाइव एस कल्पना पांच शब्दों की होती है। इसमें जो शब्द होते हैं ना वो ए, सभी पांचों शब्द एस से स्टार्ट होते हैं। किससे, एस से स्टार्ट होते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, ये भी एस से है, ये भी एस, ये भी एस, ये भी एस, ये भी एस, ठीक है। तो आप ये देख भी सकते हो, ये है ना जापान से लिया गया है। ये शब्द पांचों कहाँ से, जापान से लिए गए हैं। उसके बाद ये, ये, ये तो हमारे जापानी शब्द है, ये क्या है, ये आपके क्या है, ये आपके इंडियन शब्द है, ठीक है। तो इसका उपयोग किस लिए किया जाता है, जैसे कि इसका उपयोग आप किस लिए किया जाता है, तो इसका उपयोग जैसे कि कोई अपनी कंपनी हुई या कोई वर्कशॉप हुआ तो वहाँ पे इसका उपयोग यानी कोई भी सामान है उसको सुव्यवस्थित व साफ रखने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। इसके लाभ क्या हो सकते हैं, तो इसके लाभ हो गए जैसे कि इसमें मास प्रोडक्शन में क्या होगी, बढ़ोतरी होगी, यानी मास प्रोडक्शन में ज़्यादा होगा आपका, और इसमें जॉब एक्यूरेट बने, क्या जॉब एकदम एक्यूरेसी से बनेंगे, ठीक है। और जो इसमें समय की क्या होगी, समय की कमी होगी, यानी समय कम लगेगा, और आपकी लागत है वो भी कमी आएगी, लागत में भी कमी आएगी, ठीक है। यहाँ तक सभी लोगों को समझ में आ गया होगा। तो गाइज मैं इनका हिंदी अर्थ भी बता देता हूँ आपको, एक सेकंड रुक जाओ।
तो गाइस इनका है ना, इसका एक सेकंड, जो इसका हिंदी अर्थ क्या होता है, छतनी करना, यानी कोई भी चीज़ है उसको छाटना, ठीक है, इसका मतलब ये होता है। सेट इन ऑर्डर का मतलब होता है क्रम निर्धारण, यानी क्रम का निर्धारण करना, ठीक है, क्रम निर्धारण करना, ठीक है, कोई भी चीज़ है उसको सुव्यवस्थित करना। इसका होता है चमकाना, यानी साफ सफाई रखना, ठीक है। चमकाना का मतलब क्या कह सकते हैं, साफ सफाई रखना, ठीक है। इसका मतलब स्टैंडर्डाइज का मतलब होता है मानवीकरण, क्या होता है, मानवीकरण, ठीक है, मानवीकरण। तो इसका होगा कोई भी इन, यानी इन चीज़ों को कायम रखना, यानी चारू को कायम रखना, इनको एकदम बनाए रखना, ठीक है, इसका काम ये होता है। आगे चलते हैं अब लोग हम, तो मैंने ये अभी बता ही दिया आप लोगों को कि इसका लाभ क्या है, मास प्रोडक्शन में समय में कमी, लागत में कमी, एक्यूरेट जॉब बनेगी, ठीक है। आगे चलते हैं, तो आगे हमारा टॉपिक क्या आने वाला है, दुर्घटना आने वाला है, ठीक है। दुर्घटना किसे कहते हैं, तो दुर्घटना मैं आपको बता दूं कि ये ऐसी घटना होती है जिसकी कल्पना हम नहीं कर सकते, यानी एक ऐसी घटना जिसकी हम कल्पना कभी भी नहीं कर सकते कि हमें हमारे साथ आगे क्या होने वाला है, तो उसे हम दुर्घटना कहते हैं, ठीक है। ये कभी-कभी ये क्वेश्चन में आप, तो आपसे एग्जाम में क्या पूछा जाएगा कि क्वेश्चन देगा कि दुर्घ-, दुर्घटना किसे कहते हैं, तो आपको ऑप्शन दे देगा अनकंट्रोल्ड, यानी it's uncontrolled, it's unplanned, it's unregistered registered event, ठीक है। तो ये तीनों है, तो ये चौथा ऑप्शन देगा आपको ऑल ऑफ दीज, ठीक है। तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक, ऑल ऑफ दीज. तो गाइज इसको हम ऐसे बोल सकते हैं कि जो दुर्घटना है ना, ये अनकंट्रोल होती है, अनप्लान्ड होती है, अनरजिस्टर्ड इवेंट होती है, ठीक है। इसके ऊपर हमारी दु-, दुर्घटना है, इसके ऊपर हमारा कोई भी वश नहीं होता है, ठीक है। ये हमें पता नहीं कहाँ पे कहाँ हो जाए, यानी इसको हम प्लान भी नहीं कर सकते हैं कि मान लो हमें 5 किलोमीटर जाने के बाद हमारा एक्सीडेंट होने वाला है, यानी दुर्घटना होने वाली है, या इसको हम कंट्रोल नहीं कर सकते कि आगे हमारे जाके कंट्रोल, यानी इसको जो गुत-, दुर्घटना है ये हमारे साथ नहीं हो सकती, तो ये हो सकती है, तो ये आपकी अनकंट्रोल्ड होती है, ठीक है। और जो अनरजिस्टर्ड रजिस्टर्ड का मतलब होता है, इवेंट का मतलब होता है कि इसका कहीं भी लिखा हुआ नहीं है कि या इस समय हमारे साथ ये दुर्घटना होने वाली है, ठीक है। तो इसका मतलब ये होता है। आगे चलते हैं हम लोग। तो गाइज इसके दुर्घटना के कारण क्या हो सकते हैं वो भी देख लेते हैं। इसके कारण है, तो एक सेकंड रुक जाओ सभी लोग, हाँ। तो इसके कारण क्या हो सकते हैं, तो इसके मेनली कारण हो सकते हैं जैसे कि अरुचि, यानी कोई भी काम करते हैं तो हमें उसमें अरुचि होना, यानी हमें वो काम करने का मन नहीं होना, जिज्ञासा, यानी हमें कोई भी काम है उसकी ज़्यादा जिज्ञासा होना, जैसे कोई न-, नई मशीनें वर्कशॉप में आती है तो हमें उसके बारे में ज़्यादा जिज्ञासा करना, ठीक है। अज्ञानता, अज्ञानता का मतलब होता है जैसे कि कोई भी हमें किसी मशीन के बारे में जानकारी नहीं है लेकिन फिर भी हम उसमें चलाने की कोशिश करते हैं तो भी दुर्घटना हो सकती है। अनुशासन में कमी, यानी हमें अनुशासन में भी कमी नहीं करनी चाहिए, यानी जो हमारे इंस्ट्रक्टर हैं उनकी बातें माननी चाहिए या मैनेजर हैं उनकी बातें माननी चाहिए, क्योंकि उन्हें, उन्हें अनुभव होता है तो उनके अनुभव से हमें सीखना चाहिए, ठीक है, ना कि उनकी अवहेलना नहीं करनी चाहिए।
ओवर टाइम यानी ओवर टाइम भी हमें कम से कम करना चाहिए, कि ओवर टाइम नहीं करना चाहिए, ठीक है। इन्वायरमेंट मतलब इसका होता है आसपास का वातावरण भी एकदम सही होना चाहिए, नहीं तो आसपास के वातावरण सही नहीं होगा तो आपके साथ दुर्घटना हो सकती है, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग। तो अब आपका क्या आ गया, हमने देखो पहले सेफ्टी कंप्लीट कर दिया, ठीक है, उसके बाद पीपीई कंप्लीट कर दिया, प्राथमिक उपचार कंप्लीट किया, उसके बाद हमने कलर कोड कंप्लीट की किए, ठीक है, उसके बाद हमने फाइव एस है अपना कंप्लीट कर दी है, ठीक है। अब हमारे आ गए आग, क्या है, अग्नि यानी फायर। फायर किसे कहते हैं, तो गाइज फायर, फायर का मतलब होता है ये हमारे तीन चीज़ों से लगती है। तीन चीज़ों से कौन कौन सी से लगती है तो मैं बता देता हूँ। देखो हीट, ऑक्सीजन और ईंधन, अगर ये तीनों चीज़ मिल जाएगी तो आपकी अग्नि लग जाएगी, ठीक है। तो इसे, इसका मतलब ये ट्रायंगल भी कह सकते हैं इसको। अगर इसमें पूछे कि आग के कितने किनारे होते हैं, क्वेश्चन आता है कि आग के कितने किनारे होते हैं, तो आपको क्या बताना है कि तीन किनारे होते हैं। कितने, तीन किनारे होते हैं, ठीक है, तीन कोने होते हैं, ये भी बोल सकते हो। आगे देखते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ फायर, मतलब आग का वर्गीकरण। तो इसको जैसे कि पहले ज़माने में आग एक ही हुआ करती थी, इसलिए हमारे जो वैज्ञानिकों हैं, वैज्ञानिकों ने आग को का वर्गीकरण कर दिया है, ठीक है। क्लास ए की आग होती है लकड़ी, कागज, कपड़े की। क्लास बी की आग तेल की आग होती है। क्लास सी की आग गैस की आग। क्लास डी की आग मेटल में विद्युत की आग, ठीक है। तो ये सभी प्रकार की आपकी आग होती है, पाई जाती है। तो मतलब इससे ये मतलब है कि जो क्लास ए की आग है ना, इसमें क्या आएगी, लकड़ी, कागज, कपड़े की आग। क्लास बी की में क्या आएगी, तेल की आग। क्लास सी की में क्या आएगी, गैस की आग। क्लास डी में आएगी मेटल में विद्युत की आग, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग। तो अब पता है आपको आग लग गई कहीं पे, तो उसको बुझाने के लिए भी तो कुछ होना चाहिए ना, तो उसके लिए हमारे अग्निशामक होते हैं, फायर एक्सटिंग्विशर, ठीक है। क्लास ए की आग के लिए होता है सोडा अग्निशामक जो कि पीले रंग का होता है। क्लास बी के लिए होता है फोम अग्निशामक जो कि भूरे रंग का होता है। क्लास सी के होता है, क्लास सी के लिए होता है हेलोन अग्निशामक जो ब्लू कलर का होता है। क्लास डी के लिए होता है सी ओ टू व सी टी सी जो ब्लैक रंग का होता है, ठीक है। तो ये सभी आपके अग्निशामक है, इनको याद करते हुए चलना है आप सभी लोगों को। आगे चलते हैं। तो ये आप अग्निशामक देख सकते हो, ये आपका पहला अग्नि यानी क्लास ए की आग के लिए होता है, ठीक है। ये क्लास बी की आग के लिए, ये क्लास सी की आग के लिए, ये क्लास डी की आग के लिए, ठीक है। तो देखो जो इसमें आप देख सकते हो ये है ना, जो इसमें क्लास सी की आग के लिए ये कंटेनर होता है ना, ये अपना कं-, इसको हम कंटेनर बोल सकते हैं। तो इसमें दो कंत, इसके भीतर दो कंटेनर होते हैं, एक बाहर का कंटेनर, एक भीतर का कंटेनर, ठीक है। तो बाह्य कंटेनर में क्या भरा हुआ होता है तो इसमें बता देते हैं हम लोगों को आपको। तो गाइज इसके जो बाह्य कंटेनर है ना, इसमें भरा हुआ होता है आपका सोडा बाई कार्बोनेट। क्या होगा, सोबा, सोडा बाई कार्बोनेट भरा हुआ होता है, जिसका रासायनिक फॉर्मूला ये है। तो ये भी आपको दे सकता है, इसको क्या बोलते हैं, सोडा बाइकार्बोनेट, बाइकार्बोनेट, ठीक है, बाइकार्बोनेट ये बोल सकते हैं हम इसको।
या हम इसको क्या बोलेंगे, ए इसका जैसे कि इसका रासायनिक नाम ये हो गया, ठीक है। सेकंड है अंदरूनी कंटेनर, यानी इसके भीतर जो कंटेनर होता है उसके बारे में, ये आपका इसमें इस क्या भरा होता है, इसमें भरा हुआ होता है एल्यूमिनियम सल्फेट, ठीक है, जिसको A L two S O four से दर्शाते हैं, ठीक है, इसका रासायनिक फॉर्मूला है। आगे चलते हैं हम लोग, तो ये मैंने अभी बता दिया आपको, ठीक है, मैं फिर से बता देता हूँ। बाह्य कंटेनर में क्या भरा हुआ होता है, एक सेकंड, बाह्य कंटेनर में भरा होता है N A H C O three, जिसको हम बोलते हैं सोडा बाइकार्बोनेट बोलते हैं, ठीक है। अंदरूनी कंटेनर में भरा हुआ होता है A L two S O four, ये होता है एल्यूमिनियम सल्फेट, ठीक है। तो क्लास सी का यूज, मतलब जो क्लास सी अग्निशामक है ना, उसका यूज हम class A B C D class की आग में करते हैं, ठीक है। तो मैं एक बार आपको समझा देता हूँ, उसके बाद आगे चलेंगे। जैसे कि हमारे, जैसे कि हम इसको एक बार बुझान देते हैं, उसके बाद आपको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो सभी लोग एक सेकंड रुकना सभी, ठीक है। तो देखता हूँ मैं इसको मिटा देता हूँ, उसके बाद बताऊँगा मैं आपको आगे। चलो आप बताता हूँ, ठीक है। तो गाइस देखो इसमें क्या है, जो क्लास सी की आग है ना, ये हेलोन एक्सटिंग्विशर है ना, इसका उपयोग हम क्लास ए बी और डी की आग को बुझाने के लिए कर सकते हैं, ठीक है, ये याद रखना, ठीक है। तो ये आपका कलर कोड भी याद रखना है आपको, ये भी कभी कभी एग्जाम में पूछ लेता है। आगे चलते हैं हम लोग, जहाँ तक हमने पढ़ा दिया था। तो सी टी सी को B S F B B C F कहते हैं। तो इसकी फुल फॉर्म क्या हो जाएगी, ब्रोमोक्लोराइड फ्लोरोमीथेन। इसको रासायनिक फॉर्मूला ये भी दे सकता है, सी सी एल फोर भी दे सकता है आपको, ठीक है। ये सभी याद करने हैं आपको। तो ये आपका है कि अग्नि, जो अग्निशामक है आपके पास आ गए तो आप इसको चलाएंगे कैसे। तो पहले जो ये C T C carbon tetrachloride है ना, तो ये पीतल की बॉडी बनी होती है। कार्बन टेट्राक्लोराइड किसकी बॉडी बनी होती है, पीतल की। तो पी का मतलब होता है खींचना, यानी इसमें क्या होता है, इसको खींचना पड़ता है आपको, ठीक है। उसके बाद निशाना, यानी जहाँ पे आग लगी होती है वहाँ पे निशाना लगाना पड़ेगा इसको, ठीक है। उसके बाद सिक्वे सिक यानी स्क्वीज, स्क्वीज मतलब क्या होता है, दबाना, यानी इसको दबाना पड़ेगा जिससे कि ये निकलेगा बाहर। उसको इसको इसके बाद घुमाना, यानी इधर उधर इसको आग के ऊपर घुमाना पड़ेगा जिससे कि आपकी आग बुझ जाएगी, ठीक है। आगे चलते हैं। तो गाइज आज की वीडियो में इतना ही। आज हमने जो चैप्टर नंबर 1 है वो आपको कंप्लीट करवा दिया है, ठीक है। तो कल हमारा क्या होने वाला है, कल के लिए हम बता देते हैं आपको। तो कल आपके लिए होने वाला है माप और मापी हो जाए। क्या होने वाला है, माप और मापी अंतर और मार्किंग लेआउट। क्या होने वाला है, ऑप्शन यानी चैप्टर नंबर दो होने वाला है, माप और मापी यंत्र मार्किंग लेआउट, ठीक है, ये आपका होने वाला है। ये आपकी क्लास पूरी कंप्लीट हो चुकी है। तो ये हमारे यूट्यूब चैनल पर आपको रेगुलर क्लासेस देखने को मिलेंगी और इसकी हमने एक अलग से प्लेलिस्ट भी बना दी है, वहाँ पे आपको सभी प्रकार की वीडियो हमारी यानी पूरा सिलेबस रेगुलर वीडियो देखने को मिलेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। सभी लोग हंसते हो मुस्कुराते हो।